तो शलिए अब बता रेते हैं आपको कि कैसे इस प्यारों के अनाम दू में अब कहानी हो चली है काफी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग साथ इसाथ आठ एपिसूट्स के अंदर कहानी ने दिल्चस मोड लेने भी शुरू कर दिये हैं खबर देता है आपको कि अब कैसे कैसे कहानी के अंदर बहुत इंट्रेस्टिंग तरीके से आप कहानी के अंदर के किरदार से मिलते मिलते हर बार है जाते हैं जी हाँ एक ऐसा किरदार जो हर बार परदे पर तो आता है लेकिन उसके बावजूर भी किसी से नहीं मिल पाता है जिसका नाम है शिल्पा जी हाँ, भही शिल्पा जिसको कहानी के अंदर आपने काफी कम बार देखा होगा लेकिन भही इसके बावजूर भी जितनी बार आती है उतनी बार कहानी में कुछ न कुछ ऐसा छोड़ जाती है कि दर्शक रह जाते हैं काफी ज्यादा है रान बता दे आपको कि शोड़ की शुरुआत से ही लगातार कहानी में कुछ ट्विस्टन टर्न अपनी जगा बनाए हुए हैं साथ ही आपको ये भी बता दे एक ऐसे अब ये ही शिल्पा नजर आती है आपको हर बार अदवे की मदद करते हुए और साथ ही अदवे की सबसे बड़ी साथी के रोल में भी ये भी बता दे आपको कि अब तक के ड्रामे में सबसे बड़ी जगा लेने वाली है शिल्पा क्योंकि अब शोगी कहानी में में विलन ना सही लेकिन शोगी आगे आने वाली अपडेट के अंदर आप देखने वाले है की में गिर्दार के रूप में इस शिल्पा ही भढ़ती भी नजर आने वाली है आपको और साथ ही रिखने वाली है आपको अब तक के सबसे स्ट्रॉंग रोल में वेल अब वो क्या strong role होता है और साथी आकर किस रोज में नज़र आती है इस शिल्पा ये भी बताएंगे आपको और साथी ये भी बताएंगे कि कैसे भला अद्वे और शिल्पा का connection जुड़ा है और आखिर अद्वे के अतीत की कौन सी गिर्दार की शक्स होगी ये शिल्पा वेल जुड़े रही है हमारे साथ यूकिन सब की अप्रेट हम देने वाले हैं आपको बहुत ही चल तो फिट आफट से सब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल टॉप नूज जिस्ट फर यू तॉप नूज से आस था की रिपोर्ट